How are you class first? Welcome to Shri Khaiteswar English Academy आज हमारी क्लास है जीके की, इससे पहले हमने जीके में पढ़ेंगे चैप्टर 15 कौन सा चैप्टर पढ़ेंगे? चैप्टर 15 अचाप्टर 15 से पहले हम एक बार देख लेते हैं, हमने जीके में चैप्टर 14 पढ़ लिया था तो चैप्टर 14 में हमने जीके में क्या बढ़ाता वो देखो यह आपका चैप्टर 14 जो इससे पहले कि जो हमारी क्लास थी उसमें हमने पढ़ाता वाट मैं मैं कौन हो इसमें आपको बताना था कि fruits और vegetables के बारे में तो जहां पर fruits थे हैं वहां पर नाम लिखना था ओने फ्रूट में तो देखो हमने साइट में क्या लिखा है F लिखा क्योंकि ग्रैप्स क्या है स्वारी एक फ्रूट जर्ला अंगूर जर्फ तर रॉत पे देख क्या है अन्गूर कनलुकाफ में होटा है प्लावर। फूल को बी यह तो एक वेजेटेबल इसलिह हमने यहाँ पर क्या लिख्या वी फिर नाइन नंबर पर्माइन नंबर पर क्या है किसकी बनी हूई है बनाना की और बनाना क्या बनाना एक फ्रूट है वी एए ठ z t 2021-49wa 2 के बाद जो आपका अग्ला इइस अग्ला तया चैप्टर innagh was पढ़ेंगे तो देखो चैप्टर 15 में कि आपके जिक्व की बुक का पेस no.21 आपकी जो जिक्व की बुक है उसका पेस no.21 पर रहे हैं compound word चैप्टर 15 के साधे आपकी unit 4 स्टार ओर ही है unit 4 का नाम क्या है language power आपकी unit 4 चैनाम है लेंग्वेज पावर चैप्टयर 15 अपका नेम सब्सक्राइब इलनelsत अब देखो दे रखी है उन दॉनों के नेम को जोओं मतलब नोनों के नेम को प्लस करके एक कंपाउंड वर्ड बनाना जैसे देखो फरस्ट पिचर पर देखो आप परस्ट नमबर पर हो किसकी बिचर बनी हुए है संकी और उसके बाद में ड्रोड फलास दो प्लस में है डूब लिखंग लेकिन क्या है दो सब्दो से मिलकर बनाये तो चलो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले देखो आपको क्या करना है जहां पर मैं अंडलाइन कर रही हूं वहाँ पर आपको यह स्पेलिंग लिखनी है जो मैं बताऊंगी सब वन नमबर पर यहां पर यह क्या है Sun है क्या है सन तो यहां पर जहां मैंने अंडरलाइन की है यहां पर आपको स्पैलिंग लिखनी है सन की तो लिखो एस यू एन सन सन की स्पैलिंग क्या होगी एस यू एन सन देखो मैंने आपके यहां पर सन की स्पैलिंग लिखी है आप लिखो पापस एस यू एन सन सन की स्पैलिंग लिख ली बेटा सबने रफ कर दू मैं इसे ओके यह मैंने इसको रफ कर दिया अब देखो सैकेंड आपकी क्या दे रखिए ग्लासे क्या दे रखिए ग्लासे तो जहाँ पर अंडरलाइन करें हूं वहाँ पर यह स्पैलिंग लिखना glasses की spelling क्या होगी two glasses इसलिए क्या लिख बोलेंगे हम glasses तो लिखो इसकी spelling क्या होगी G L A S S E S glasses क्या होगी G L A S S E S glasses वापस देखो वेटा एक बार spelling G L A S S E S glasses लिख लिए आप लोगों ने ओके तो रफ कर दू मैं इसे अब मैं equal में देखो equal में क्या दे रखा है जहां पर मैं underline करूं वहां पर यह वाला क्या करना है compound word बनाना है इन दोनों को plus करके लिखना है तो sun plus glasses तो यह क्या हो जाएगा sunglasses क्या हो जाएगा sunglasses तो spelling लिखो आप S U N Sun G L A S S E S sunglasses क्या हो जाएगा sunglasses क्या हो जाएगा sunglasses लिख लिख लिए आप लोगों ने यह आपको first number पर लिखनी है done okay अब हम आते हैं second में तो देखो रफ कर दू मैं इसे यह मैंने रफ कर दिया अब second number पर देखो क्या दे रखा है आपके star और फिज इस्टार प्लस फिश दे रखा है तो देखो second नमर पर आप क्या लिखोगे जहां पर मैं अंडरलाइन कर रही हूं अभी यह मैंने यह पर अंडरलाइन किया यहां पर आपको लिखना है स्टार क्या लिखोगे स्टार स्टी ए आर स्टार क्या हो गया स्टी ए आर स्टार वापस देखो एक बार जहां पर अंडरलाइन किया मैंने वाँ पर लिखना है स्टार के बाद किसख की पिचर बनी हुएं जहां पर अंडरलाइन कर रहे हैं फिशंकर लिखोगे फिशच की यहां इसकी स्पेलिंग क्या होगी एफ आइस एज फिश बर दुबारा देखो एफ आइस एज फिश लिख लिए आप लोगों ने रफ कर दू मैं ओके कर दू वेड़ा चलो मैंने रफ कर दी अब देखो स्टार प्लस फिश इकॉल में क्या आजाएगा आपके जैसे संप्लस ग्लास का क्या हो गया था संग्लास इस वैसे स्टार प्लस फिश क्या होगा स्टार फिश तो देखो मैं यहां पर लिख रही हूं स्टार फिश क्या हो जाएगा स्टार फिश रफ कर दू ओके यह आपको सैके नमबर पर लिखना है इकॉल के बाद स्टार फिश रफ कर दूं अब हम करते हैं थर्ड नमबर थर्ड नमबर फे देखो किसकी पिचर दे रखेंग किया है बटर की क्या है यह बटर बटर की स्पेलिंग क्या होती है लिखो वी यू टी टी ई आर बटर क्या होगा वी यू टी टी ई आर बटर थर्ड नमबर पर आपको लिखनी है बटर की यह देखो मैं एंडरलाइन की यहां पर आपको बटर की स्पेलें लिख दिया है बी यू टी टी ए आर बटर लिख लिए आप लोगों ने रफ कर दू इसे ओके मैं रफ कर रहें अब हम करते हैं बटर प्लस सेकेंड जो इस पिच्चर दे रखिए वो क्या है फ्लाइ क्या है फ्लाइ तो फ्लाइ की स्पेलिंग क्या होगी फ्लाइ की स्पेलिंग क्या होगी फ्लाइ लिखो सब लोग यहां पर जा मैं अंडर लाइन कर रही हूं यहां पर आपको स्पेलिंग लिखने है फ्लाइ की फ्लाइ लिख लिख लिया रफ कर दू इसे यह मैंने रफ कर दी चलो अब देखो इनको प्लस करके क्या बन जाएगे गंट प्लपलाइ तो यह क्या हो जाएक है इकेल में क्या दें रखा रखा थिद स्पेलीं स्पना सब्सक्राइब यह मैंने अब है यह मैंने अंद्रलाइन किये हैं यहां पे ध्व कर वि क हो बडर न वाय पा nod butterfly लिखो spelling B U T T E R butter F L Y वाइव क्या हो जाएगा यह butterfly butterfly means क्या होता है तितली होती है तितली की picture दे रखिया यहाँ पर ओके लिख लिखे ले सबने वापस देखो एक बार क्या लिखना है आपको B U T T E R बटर एफ एल वाय फ्लाई बटर फ्लाई हो गया डन रफ कर दू चलो अब फोर्थ नंबर पे आगए आप फोर्थ नंबर पे देखो क्या दे रखा है किसकी पिच्छर दे रखिए होट्स की तो जहां पर मैं अंडल लाइंग कर रही हूं वहां पर आप स्पैलिंग लिखो ह हॉठ की स्पैलिंग क्या होगी हई ह हो प्शレ लिखो एक बार फोर्थ नंबर वे हॉठ लिख लिए शबने रफ कर दू अब देखो होर्थ के कि जोपी एस सूज सूज की स्पेलिंग क्या ओगी एस एच एस ओ ये एस सूज पर देखो क्या होगी एस ओई सूज हॉर्स प्लस सूज लिख लिख ले सबने रफ कर दो मैं सूज की स्पेलिंग S-H-O-E-S सूज यह मैंने rough कर दी अब देखो अब जहाँ पर मैं underline कर रही हूँ वहाँ पर आपको यह spelling लिखनी है horse प्लस सूज की spelling को equal करके plus करके लिखना है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा देखो लिखो H-O-R-S-E horse वापस देखो एक बार क्या लिख रही हूँ मैं H-O-R-S-E horse चलो मैं spelling बोलती हूँ आप लोग लिखो H-O-R-S-E-S horse H-O-E-S मैं यहाँ पर लिखती हूँ H-O-R-E-S horse फिर देखो अब यहाँ पर आप अगला लिखो S-H-O-E-S horses मेरे यहाँ पर screen पर जगा नहीं है इसलिए मैंने इसको नीचे लिखा है लेकिन आपको क्या करना है book मैं यहाँ पर जहाँ पर मैं भी underline कर रही हूँ वाहाँ पर ऐसे उपर नीचे नहीं लिखना है है एकदम साथ में लिखना है क्या लिखोगे H-O-R-E-S H-O-R-E-S आए गए यहाँ पर सॉरी थोड़ी सी mistake हो गई तापस देखो H-O-R-S-E horse होता है H-O-R-S-E horse होता है horse H-O-S-E-S horse सुज क्या होगा सुज horses क्या बोलेंगा मैं इसको H-O-R-S-E horse H-O-S-H-O-E-S horses हो गया वापस देखो बेटा एक बार मैं स्पेलिंग दुबारा बोल रही हूँ H-O-R-S-E H-O-R-S-E horse horse S-H-O-E-S यह आपको साथ में लिखनी है horses horses क्या पढ़ेंगा मैं इसे horses हो गया यह complete done rough कर दूँ इसे यहाँ पर underline कर रही हूँ आपको यह spelling पूरी लिखनी है okay rough कर दूँ इसे एक बार वापस देख लो H-O-R-S-E horse S-H-O-E-S horses हो गया ड़न okay next देखो 5 नमबर पर क्या है P-E-A जहाँ पर मैं underline कर रही हूँ आपको लिखना है P-E-A क्या लिखोगे P-E-A जहाँ पर मैंने underline की है 5 नमबर पर आपको यह वहाँ पर लिखनी है लिखो P-E-A P-P मिन्स क्या होता है मटर क्या होगा मटर लिख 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 लिखना है rough कर दू okay मैंने यह rough कर दिया अब देखो second P के बाद में यह क्या है चाहाँ पर आप अब underline कर रही हूँ आपके इनको क्या बोलेंगे हम nuts क्या बोलेंगे nuts N U T S nuts क्या बोलेंगे N U T S nuts लिख लिए सबने nuts की spelling लिख ली वापस देखो N U T S nuts अब हम क्या करेंगे इनको प्लस करके लिखेंगे P प्लस nuts तो यह क्या हो जाएगा P nuts क्या हो जाएगा P nuts nuts की spelling rough कर दू ओके मैंने rough कर दी अब देखो मैं जहाँ पे अंडरलाइन कर रही हूँ आपको लिखना है पीनट्स क्या लिखोगे पीनट्स पी ए ए एन यू टी एस पीनट्स क्या लिखोगे वापस देखो बेटा पी ए एन यू टी एस पीनट्स पीनर्स मिंस क्या होती है मुंखपली क्या होती है मुंखपली लिखे सबने या पर केस की पिचर निए मुंख़़ी की पिचरी तो बनी वे ड़न रफ कर दू मैं इसे ओक यह मैंने रॉफ कर दिया उसके बाद देखो अगला क्या दे रखा है 6 नंबर पर एक गोल वील दे रहे हैं अगले नंबर पर आपकी तो पिच्चर है वह गोल गोल है वील बने एक चक्के की तरह है तो इसे हम क्या बोलेंगे वील क्या बोलेंगे वील तो वील की ही हैं यह सब्सक्राइब क्या फोले का ब्लीच टबली मटल क्क्राइब गोल अपक्ति और मैंने इसे रफ कर दिया अब देखो सिक्स पे वाद में यह क्या बने हुए विल के बाद में प्लस में क्या है यह चैर क्या है जहां पर मैंने अंडरलाइन की है वहां पर आप स्पेलिंग लिखो आप चैर की क्या होगा चैर वापस देखो चैर मैंने इसकी स्पेलिंग आपके यहां पर स्क्रीन पर लिखी है लिखो चैर लिखली सबने अब क्या करना है मैं विल प्लस चैर को इकल पर यहां पर जो पिच्चर बनी हुए किसकी पिच्चर है देखो इकल मैं विल चैर की तो यहां पर हम क्या लिखेंगे वील चेयर, वील प्लस चेयर को जोड़के लिखेंगे, प्लस करके लिखेंगे रफ कर दू चेयर की स्पहली, यह मैंने रफ कर दी अब जहाँ पे अंडरलाइन किये, वहाँ पे आप लिखोगे वील चेयर की क्या लिखोगे, डबल एच, डबल एल, वील, सी एच, ए, आई, आर, वील चेयर लिख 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 लिखेंगे, वापस देखो एक बार, डबल एच, डबल एल, वील, सी एच, ए, आई, आर, वील, चेयर लिख लिख लिया, ओके, रफ कर दू इसे, अब देखो, नेक्स्ट आपके सेवन नमबर पे, लास्ट में क्या दे रखा है, पैन इसे क्या बोलते हैं, पैन, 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 इसकी स्पेलिंग क्या होगी, पैन, पैन, देखो, लिखो सब लोग, पैन, लिख ली सबने, डण, रफ कर दू, ओके, अब देखो, प्लस में किसकी, पिचर दे रखिये, प्लस में, किसकी बताओ, केक की, तो केक की स्पेलिंग क्या केख की स्पेलिंग क्या होगी सी ए केख लिखो मेरे साथ केख की स्पेलिंग मैं बोल रही हूं आप लोग लिखो आपकी स्क्रीन पर भी मैंने लिखी है सी ए केख हो गया रफ कर दो ओके लिख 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 लिया अपने केख की स्पेलिंग सी ए केख केख ओके इसे रफ कर रही हूं मैं अब देखो एकोल में क्या दे रखा है pen plus cake इसको अपने को plus करके लिकना था आफ रही है अब हम क्या लिखेंगे pen cake क्या लिखेंगे pen cake क्या जाएगा यह पैन केक देखों कंपाउंड वर्ड क्या होता है कंपाउंड वर्ड एक अकेला शब्द है लेकिन दो शब्दों से मिलकर बनाया जैसे अभी अपने यहां पर किया था जैसे पैन और केक यह दोनों दो अलग-अलग शब्द है लेकिन अमने क्या गया इसको में चूड़के क्या बना एक कंपांड में बना नोग डू ऌपका Rebecca एक सब्सक्राइब कर दिया तो आपका ये chapter 15 compound words चो क्या है आज complete हो चुका है आप लोगों ने आप लोगों को यहां पर जैसे मैंने बताया है वीडियो में देख दिखे आप लोग यहां पर ऐसे spelling लिखा है जैसे sun plus glasses तो क्या हो जाएगा sun glasses star plus fish starfish butter plus fly butterfly horse plus horses horses फिर पी प्लस नट्स पीनट्स वील प्लस चैर फिर पैन प्लस केक पैन केक यह आपका चैप्टर था जो आज डन हो चुका है अब हम अगले चैप्टर में क्या पढ़ेंगे अगले चैप्टर हम 16 जो इससे next class होगी उसमें करेंगे अब देखो आपको अपनी नोट्बुक में वर कैसे करना है ऐसे जैसे मैंने यहां पर किया है आप क्या करोगे सबसे पहले सबसे उपर यूनिट 4 लिखके लिखोगे यूनिट 4 का नेम लेंग्वेज पाउर क्या लिखोगे लेंग्वेज पाउर उसके बाद चैप्टर नमबर डालोगे 15 और लिखोगे कंपाउंड वर्ड क्या लिखोगे कंपाउंड वर्ड जैसे मैंने यहां पर लिखा है यह देखो कंपाउंड वर्ड ऐसे आपको लिखना है उसके बाद जैसे मैंने यहां पर work किया है sun plus glasses equal sunglasses star plus fish equal star fish butter plus fly equal butterfly फिर देखो horse plus shoes horses pen plus nuts peanuts wheel chair wheelchair and pen plus cake pancake ऐसे work आपको अपनी notebook में करना है तो आज के हमारी class यहीं खतम होते हैं अब हम मिलेंगे नेक्स क्लास में तब तक आप लोग अपना ख्यार लगना और अच्छे से पढ़ाएगा ना ओके बेटा बाए थैंक यू